नमस्ते वरिबान तो टोड़े विल टॉक अबाओट फाइव इम्मुनिटी बूस्टिंग फूड क्योंकि विंटर्स आचुकी हैं तो सबको समझना है कि अपनी इम्मुनिटी को किस तरह से स्ट्रॉंग रख सकते हैं हमारी नेचर ने बहुत ही खुबसूरा तरीके से हमारी इम्मुनिटी को बूस्ट करने के लिए बहुत सारे फ्रूट्स और विजटेबल्स दियें तो आएए उन में से कुछ ऐसी चीज़ों को हम सेलेक्ट करते हैं और अपने डेली रूटीन में लाते हैं जिन से हम अपनी इम्मुनिटी को बूस्ट कर सकते हैं तर्मरी यानि की हल्दी हल्दी एक ऐसा हमारा नीचर का दिया वह प्रोडेक्ट है जिसे आप सबजियों में भी इस्तमाल करते हैं और आप हीरिंग प्रॉसस के लिए इस्तमाल करते हैं इंटर्नली भी और एक्स्टर्नली भी तो अगर आप उसे अपने रूटीन में इस्त तो वो आपकी immunity को boost up करने में help करती है otherwise you can go for the raw healthy also which is easily available in the local market second, ginger और garlic ginger और garlic जो हम बहुत अच्छे से अपने खाने में या raw form में या किसी भी form में इस्तमाल करते है तो आप चाहे वो अद्रक को आप चाय में डाल के इस्तमाल कर सकते हैं आप raw शेहद में मिला कर भी इस्तमाल कर सकते हैं और आप garlic को खाली पेट भी ले सकते हैं जो आपकी कॉलिस्ट्रॉल को कम करने में भी help करेगा और immunity boost करने के लिए हम ginger और garlic जो हमारी nature बहुत असानी से हमें दे देती है हर season में तो हम उसे अगर अपने daily routine में चाहे हम खाली पेट, हम ginger और garlic को लेते हैं शेहद में मिला के लेते हैं चाहे हम अद्रक को चाई में डाले और या फिर हम सबजीों में डाले और या फिर हम शेहद के साथ मिला के लेकि किसी भी form में अगर हम इन चीज़ों को यूज करते हैं जो हमारी immunity को boost up करने में help करता है इसमें vitamin E भी बहुत अच्छी मात्रा में होता है तो अगर आप diabetic नहीं है, अगर आप obesity का शिकार नहीं है और आप अपने ideal body weight को maintain करते हैं तो आप dry fruits का intake, especially pistachios, almonds या फिर walnuts अगर आप use करते हैं तो ये आपकी immunity को और boost up करने में help करेगा But make sure if you are diabetic or obese, so cut down the intake Winters आते ही, हमें बहुत सारे citrus fruits हमारे local market में हमारे आसपास मिलने लगते हैं वो इसलिए कि हमारी nature ने हमें बहुत खुबसूरती से citrus fruits हमें winters में दिये हैं ताकि हमारी जो immunity अगर थोड़ी सी भी compromise होती है तो citrus fruits के जरिये हम बहुत अच्छी मातरा में लेकर vitamin C मिल सकता है हमें जो हमारी immunity को boost up करता है citrus roots में जैसे के जितने भी आपके संत्रा है, moss me है, या नीमबू है, टमाटर है जो कि हर सीजन में available रहते हैं तो ऐसे फलों का आप ज्यादा से ज्यादा यूज़ कर सकते हैं Guava is a richest source of vitamin C जो कि आपकी immunity को और boost up करता है तो आप ऐसे fruits को जितना ज्यादा लेंगे, उतना ज्यादा आपकी immunity बढ़ती है इसके लाव हम बात करते हैं जो हमारी nature ने हम सब को बहुत आसानी से और बहुत easily available करा रखा है वो है colorful हमारी vegetable जैसे की गाजर, जैसे चुकुंदर, जैसे गोबी, जैसे मटर, जैसे green leafy vegetable इन सब चीज़ों में जितने भी colorful fruits, vegetables होते हैं विटामिन A अगर C अच्छा होता है तो विटामिन A भी बहुत अच्छा होता है जो कि हमारी immunity को boost up करता है तो इन जिस्ट अगर हम अपनी डाइट में बहुत अच्छी मात्रा में turmeric यानि की healthy यूज़ करते हैं अगर हम बहुत अच्छे से citrus fruits और vegetables को इस्तमाल करते हैं dry fruits का intake अच्छा रखते हैं onion garlic को अगर हम regularize करते हैं अपनी डाइट में so we can boost up our immunity thank you so much